नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आप देखेंगे कि लकड़ी के बड़े दरवाजे पर आप सौ रुपये में पॉलिश किस तरीके से कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी स्टेप बाय स्टेप। दरवाज़ा आपका किसी भी प्रकार की लकड़ी का बना हुआ हो, पॉलिश करने का प्रोसेस सेम ही होगा। तो देखिए हमारे पास एक छोटा सा सागवान की लकड़ी का दरवाज़ा है। इसके दूसरी तरफ हमने नेचुरल पॉलिश की थी, जिसकी वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है। अगर आपको देखनी है तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके आप देख सकते हैं कि वह पॉलिश कैसे हुई है। उस पर हमने मेलामाइन पॉलिश की थी हाई ग्लॉस फिनिश में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अस्सी परसेंट से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और रेगुलर वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उनसे ये हमारी यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इसके जोड़ बराबर करने पड़ेंगे। देखिए पुराना दरवाज़ा है, इसके ऊपर पेंट या पॉलिश पहले नहीं हुआ है, लेकिन ये पड़े पड़े पुराना हो गया है। तो इसके ऊपर हमें ग्राइंडर लगाना पड़ेगा। देखिए ग्राइंडर के ऊपर हमने अस्सी नंबर का रेगमल लगाया हुआ है। अगर आपके दरवाजे में ग्राइंडर पहले से लगा हुआ है तो आपको ग्राइंडर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा दरवाज़ा पुराना है। तो इसके ऊपर हम ग्राइंडर मार देंगे, तो जिससे कि ये ऊंचा नीचा जहाँ पर होगा वो बराबर हो जाएगा पूरा। ग्राइंडर में हमने अस्सी नंबर का रेगमल लगाया हुआ है और फिर इस तरीके से दबा के मार देंगे, जिससे कि इसके जोड़ वगैरह जो होंगे वो सारे बराबर हो जाएंगे। और इसमें कहीं कहीं कीले भी लगी हुई हैं, तो कीलों को हमें अंदर करना पड़ेगा हल्का हल्का सा, क्योंकि अगर कीले अंदर नहीं करेंगे तो बाद में दिखेंगी पॉलिश होने के बाद में, तो कीलों को अंदर करना ज़रूरी है। और जहाँ तक भी ये ग्राइंडर पहुँचता है वहाँ तक हमें ग्राइंडर लगा देना है। बस पूरी लकड़ी बराबर हो जानी चाहिए। उसके बाद में हमें इसकी सैंडिंग भी करनी है, जो कि पट्टे वाले रेगमाल से करनी होगी। तो अभी हमने ग्राइंडर लगा लिया है इसके ऊपर। अभी हमें इसके जोड़ वगैरह भरने हैं, इसकी रिपेयर करनी है। जहाँ पर भी लकड़ी टूटी हो या फिर क्रैक वगैरह हो तो वहाँ पर हमें रिपेयर करनी है। रिपेयर करने के लिए आप सेना पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। देखिए जैसे ये रा सेना है, ड्राई कलर है, ये पॉलिश कलर पीले कलर का सेना है, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं आप। या फिर आप चाक मिट्टी का भी प्रयोग कर सकते हैं, वाइट कलर की जो होती है लाइम पाउडर, उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसको आप पूरे दरवाजे के ऊपर भी खींच सकते हैं और रिपेयर भी कर सकते हैं। या फिर आप वुड फिलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए वुड फिलर है, ये टीक कलर का वुड फिलर है, या कंपनी से बना हुआ होता है। इसमें आपको कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं होती है, बस डब्बा खोलना है और लगा देना है। बाकी दोनों में आपको फेविकोल मिक्स करना होगा, सेना में और चाक मिट्टी में, तभी जाके मजबूत होगा। ये फेविकोल है, फेविकोल आप कोई भी यूज कर सकते हैं, मजबूती के लिए इसका प्रयोग होता है, बाकी इस, इसका कोई रोल नहीं है। तो हम वुड फिलर से ही इसकी रिपेयर करने वाले हैं, क्योंकि वुड फिलर थोड़ा सा मजबूत होता है। या वुड फिलर आपको वन के जी का दो ढाई सौ रुपये में मिल जाएगा मार्केट में, कंपनी के ऊपर डिपेंड होता है कितने का मिलता है ये। तो हम वुड फिलर का ही इसमें इस्तेमाल करेंगे। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि सौ रुपये में पॉलिश कैसे होती है इसके ऊपर।
ये हमारा पुराना वुड फिलर था जिससे कि थोड़ा सा सूख भी गया था, तो इसमें हमने पानी ऐड कर लिया है, इसको पतला कर लिया है। उसके बाद में हम इसकी रिपेयर कर देंगे इस तरीके से। इसको आप चाहें तो पूरे दरवाजे के ऊपर भी खींच सकते हैं या फिर जहाँ पर रिपेयर है वहाँ पर भी कर सकते हैं। इस तरीके से जहाँ पर ज़्यादा बड़े होल हैं वहाँ पर आपको दो बार रिपेयर करनी पड़ेगी। यह रिपेयर आपको पहले ही प्रॉपर भर लेनी है ताकि हमें बाद में भरनी ना पड़े। बेशक आपको दो तीन हाथ मारने पड़े इसके ऊपर। रिपेयर करने के बाद में इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे, पंद्रह बीस मिनट में ये सूख जाएगा। तब तक आप यह देखिए। दोस्तों ये हमारी E Book है, इसमें आपको सभी प्रकार के पेंट और पॉलिश की डिटेल मिल जाएगी विद मटेरियल के साथ में, और इसमें मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। ये लगभग बीस पेज की E Book है। इसको खरीदने के लिए आप किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया होता है पॉलिश पेंट करना सीखें, उस लिंक पर क्लिक करेंगे सीधा बुक पे पहुँच जाएंगे। उसके बाद में व्यू now पे क्लिक करेंगे, फिर अपना name, email address, phone number, amount भर के नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और इसको डाउनलोड कर देंगे। अब आप पेमेंट कर देंगे, वहीं पर डाउनलोड का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो अभी ये सूख चुका है हमारा पूरा। अब इसके ऊपर हमें सैंडिंग करनी है। सैंडिंग करने के लिए हमें अस्सी नंबर का रेगमाल लगाना है इसके ऊपर, पट्टे वाला अस्सी नंबर का रेगमाल, और अच्छी तरह दबा के लगा देना है ताकि जो ग्राइंडर के निशान है वह भी मिट जाए और जो हमने रिपेयर की है वह भी पूरी साफ़ हो जाए। इस तरीके से अच्छी तरह दबा के लगा देना है ताकि रिपेयर के निशान इसमें दिखाई ना दे और ग्राइंडर के निशान भी दिखाई ना दे। चलिए मैं इसकी पूरी कटाई कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए अभी हमने पूरा इसको साफ़ कर लिया है, पूरी रिपेयर भी निकाल ली है। अब हमें इसके ऊपर कलर करना है। अगर आपको कलर करना है तो आप कलर कर सकते हैं, नहीं तो आप नेचुरल भी रख सकते हैं इसको। कलर करने के लिए हम इसमें ब्लैक इनेमल पेंट या फिर ब्राउन इनेमल पेंट का प्रयोग करेंगे। ये आपको एक लीटर की पैकिंग में मिलता है, सौ ग्राम की भी पैकिंग में मिलता है और पचास ग्राम की भी पैकिंग में मिलता है। आप इसको अपनी ज़रूरत के हिसाब से ख़रीद सकते हैं। इसको पतला करने के लिए तारपीन का तेल मिक्स करना होता है। एक लीटर में लगभग दो सौ ग्राम तक तारपीन का तेल मिलता है। तो हम इसमें ब्लैक इनेमल पेंट का प्रयोग करेंगे। पतला करने के लिए तारपीन का तेल डाल रहे हैं हम इसमें। थोड़ा हल्का सा ही पतला करना है और फिर हमें दो कपड़े लेने हैं, एक से इसके ऊपर कलर चढ़ाना है इस तरीके से और दूसरे से हमें तुरंत ही इसको साफ़ कर देना है। ये देखिए इस तरीके से कलर चढ़ाना है और दूसरे कपड़े से इससे तुरंत ही इसको साफ़ कर देना है, क्योंकि ये इनेमल पेंट है, ऑयल बेस्ड पेंट है, तो ये सूखेगा नहीं। तो आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए अभी इसकी नस खाली है तो पूरा हमारा कलर नस के अंदर चला जाएगा। ये ब्लैक इनेमल पेंट का प्रयोग कर रहे हैं हम, बाकी आप चाहें तो ब्राउन का भी कर सकते हैं। टून इसकी इसकी ब्लैक की डार्क ब्राउन सी आएगी, लेकिन ब्लैक टून नहीं होगी इसकी। ये देखिए फ्रेम के ऊपर चढ़ चुका है, अभी हम अंदर भी चढ़ाएंगे इसके ऊपर कलर। अगर आप कलर नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपको नेचुरल रखना है तो बस उसके ऊपर आपको लास्ट वाला कोड ही अप्लाई करना होगा, कलर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी उसके ऊपर।
इसको साफ़ कर लेना है अच्छी तरह से ताकि इसके रेसे प्रॉपर दिखें, पूरे बराबर रेसे दिखें। देखिए अभी हमने पूरा कलर इसका सेट कर लिया है। देख सकते हैं आप, डार्क टोन है इसकी, ब्राउन टोन। ये देख सकते हैं आप, बढ़िया से कलर सेट हो गया है हमारा। ये देखिए अभी इसको सूखने के लिए छोड़ना है, कम से कम एक दो घंटे तक इसको सूखने के लिए छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इनेमल पेंट है तो सूखने में टाइम लगाता है। सूखने के बाद में हम अगला स्टेप करेंगे। तो अभी हमारा सूख चुका था। अब हमें इसके ऊपर टचवुड ग्लोसी अप्लाई करनी है। टचवुड ग्लोसी ये देख सकते हैं आप, इंटीरियर एक्सटीरियर वन के पी यू, ये अंदर भी लग सकता है और बाहर भी लग सकता है घर के। ये दो सौ ग्राम की पैकिंग में आता है, आधा लीटर की पैकिंग में आता है और एक लीटर की पैकिंग में आता है। बाकी इससे बड़ी भी पैकिंग होती है। हम इसी का खाली इसमें प्रयोग करेंगे। इसको पतला करने के लिए तारपीन का तेल होता है जो कि एक लीटर में दो सौ ग्राम तक पड़ता है। और इसको आप कपड़े से भी लगा सकते हैं और ब्रश से भी लगा सकते हैं या फिर स्प्रे गन से भी लगा सकते हैं। हम इस कपड़े का ही प्रयोग कर रहे हैं क्योंकि हमें बिल्कुल स्मूथ फिनिश चाहिए। बाकी अगर आप ब्रश से करते हैं तो ब्रश के निशान उसमें दिखाई देते हैं, अगर आप स्प्रे से करते हैं तो और भी ज़्यादा बढ़िया फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए अब इसके हमें चार पांच हाथ मारने हैं कम से कम। सूखने के बाद में जितना ही आप इसके ऊपर कोट मारेंगे उतनी इसमें शाइनिंग और फिनिशिंग आएगी। एक कोट मारने के बाद में इसको दो चार घंटे सूखने के लिए छोड़ना होगा। अगर आपने हाथ से किया है, कपड़े से किया है तो जल्दी सूख जाएगा। बाकी अगर आपने ब्रश या फिर स्प्रे गन से किया है तो वो सूखने में ज़्यादा टाइम लगाएगा। तो अब इसको सूखने देते हैं। ये देखिए अभी सूख चुका है हमारा। अभी इसकी मैट फिनिश हो गई है, ज़्यादा इसमें शाइनिंग नहीं है। तो अभी हमें इसकी शाइनिंग करनी है। तीन सौ बीस नंबर रेगमाल से अच्छी तरह दबा के लगा देना है और उसके बाद में हमें फिर से यही टचवुड ग्लोसी अप्लाई करनी है। बस आपको इसके ऊपर टचवुड ग्लोसी ही अप्लाई कर, करते रहना है जब तक कि आपकी पूरी तसल्ली ना हो जाए कि इसकी फिनिशिंग बढ़िया हो गई है, इसमें शाइनिंग बढ़िया हो गई है, तब तक आप इसके ऊपर टचवुड ग्लोसी अप्लाई करते रहें इस तरीके से। और टचवुड ग्लोसी मारने के बाद में इसको आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर डस्ट वगैरह ना हो। अगर डस्ट वगैरह होगी तो उड़ के इसके ऊपर चिपक जाएगी, जिससे कि इसमें दाने दाने हो जाएंगे। ये दूसरा कोट हो चुका है हमारा। सूखने देते हैं। सूखने के बाद में फिर से सैंडिंग करेंगे इसकी और फिर से हम वही टचवुड ग्लोसी अप्लाई कर देंगे। बस यही प्रक्रिया हमें आजमानी है। सैंडिंग करना ज़रूरी है आपको हर कोट के बीच में। ये देखिए तीसरे कोट में इस तरह की फिनिशिंग मिलेगी आपको। ये भी धूप में है इसलिए आपको ज़्यादा शाइनिंग नहीं नजर आ रही, लेकिन शाइनिंग इसमें बहुत ज़्यादा है। ये देख सकते हैं आप, तीसरे कोट में इस तरह की हो गई है। अभी मैं आपको स्प्रे से करके दिखाता हूँ। अगर आपने स्प्रे अगर आप स्प्रे का प्रयोग करते हैं तो किस तरह की फिनिशिंग आएगी। ये देखिए इस तरह की फिनिशिंग आएगी। अगर आप स्प्रे गन से करेंगे तो बिल्कुल हाई ग्लॉस और स्मूथ फिनिश होगी। ये मेलामाइन और पी यू को भी टक्कर दे सकता है अगर आपने बढ़िया तरीके से इसको कर ली।
अभी पूरा हमारा फिनिश हो चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि सौ रुपये में कैसे पड़ेगी यह पॉलिश। अगर आपके पाँच या दस दरवाजे हैं तो आपको सौ रुपये में यह पॉलिश पड़ जाएगी। कैसे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके दस दरवाजे हैं, दरवाजे या फिर विंडो हैं, तो उसके लिए आपको एक लीटर इनेमल पेंट की ज़रूरत पड़ेगी जो कि ढाई सौ या पौने तीन सौ रुपये में मिलेगा। और एक किलो हमें वुड फिलर की ज़रूरत पड़ेगी जो कि दो सौ से ढाई सौ रुपये में आता है। और एक लीटर टचवुड ग्लोसी की ज़रूरत पड़ेगी जो कि ढाई सौ के आसपास का आता है एक लीटर। और तारपीन का तेल आपको सत्तर अस्सी रुपये में मिल जाएगा। बाकी सैंडिंग करने के लिए आपको रेगमाल की ज़रूरत पड़ेगी, वो मान के चलो कि सौ रुपये के रेगमाल लग जाएंगे। तो आप इस हिसाब से कैलकुलेट लगा लें, सात आठ सौ रुपये में आपके दस दरवाजे हो जाएंगे। इस तरीके की फिनिश हो जाएगी इसमें। बाकी टचवुड ग्लोसी अगर आप ज़्यादा लग, कोट लगाएंगे तो ज़्यादा लगेगा उसी हिसाब से। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि कितने कोट लगाने हैं आपको। जितना ही आपको फिनिशिंग चाहिए होगी उतनी ज़्यादा उसमें माल लगेगा। अगर आपको मैट फिनिश में चाहिए, शाइनिंग नहीं चाहिए, तो आप एक कोट लगा के ही छोड़ सकते हैं, जिससे कि वह जो टचवुड ग्लोसी लगाएंगे वो सूख जाएगा तो वो मैट फिनिश में हो जाएगा, जिससे भी पॉलिश वाली लुक हमारी दिखाई देने लग जाएगी मैट फिनिश में। उसी हिसाब से अगर आपके पांच दरवाजे हैं तो आपको आधा सामान लेके आना है। टचवुड ग्लोसी आप चाहें तो पूरा ले सकते हैं, क्योंकि टचवुड ग्लोसी फिनिशिंग वाला काम करता है, बाकी सारा सामान आधा आधा ही लगेगा। बाकी अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जवाब ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.